हाँ जी गाइस, चलो आगे की बात करते हैं थोड़ी सी। लास्ट लेक्चर मैंने आपको कंप्यूटेशन तक करा दिया था। एक्सपेंसेस जो अलाउड हैं और डिसअलाउड हैं उन्हें देख लेते हैं ज़रा एक बार। चलो, जनरल प्रिंसिपल्स होते हैं कुछ। जनरल प्रिंसिपल्स मतलब कुछ नियम, कुछ सिद्धांत जिनके बेस पे हमें इनकम निकालनी होती है, है ना। क्या है वो ज़रा पढ़ेंगे ध्यान से। चलो, जनरल प्रिंसिपल्स क्या बोल रहे हैं? Governing assessment of a business income. क्या है governing assessment of business income के? वो तीन पॉइंट्स कहते हैं। अगर आपने तीन पॉइंट को सेटिस्फाइड कर दिया तो वो इनकम आपकी, अ, PGBP की इनकम मानी जाती है। कौन सी? हालांकि ये चीज़ मैं आपको डेफिनेशन में करा चुका हूँ, मुश्किल से एक मिनट लगेगी, देख लेते हैं। There should be a business और प्रोफेशन। वो ये कह रहे हैं कि जो आपकी इनकम है वो या तो, अ, बिजनेस की होनी चाहिए या प्रोफेशन की होनी चाहिए। मतलब बिजनेस एग्जिस्ट करता हो आपका, शुड बी अ बिजनेस होना चाहिए या प्रोफेशन होना चाहिए, ठीक है। आगे आओ, the business और profession should be carried on by the assessee. जो बिजनेस है या जो प्रोफेशन है वो किसका होना चाहिए? असेसी का होना चाहिए। कैरिड ऑन का मतलब चलाना, यानी कि वो किसके, अ, सुपरविज़न में चल रहा हो, वो चल रहा हो, अ, जो असेसी है उसके सुपरविज़न में। असेसी कैसे मतलब जो ब-, बंदा tax देगा, जो लायबल होगा tax पे करने के लिए, उसी का वो बिजनेस या उसी का वो प्रोफेशन होना चाहिए। आगे आओ, the business और profession should be carried on for the some time. वो कह रहे हैं कि कुछ, अ, समय के लिए जरूर चलाया गया हो business, should be carried on for some time, कुछ समय के लिए, ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर, पिछले साल में या गत वर्ष में। If the business is carried on for a single day, अगर कोई बिजनेस एक दिन के लिए भी चलाया गया, the same shall be taxable, यानी कि उस पर भी tax लगेगा, बिल्कुल ऐसे ही जैसे कोई बिजनेस सालों साल चलता है। ध्यान रखना ये पॉइंट बड़ा पॉइंट है। क्या लिखा हुआ है? The business और profession should be carried on for some time, चलाया जाना चाहिए कुछ समय के लिए पिछले साल में, तभी उस पर tax लगेगा। लेकिन उन्होंने बोला है कि if the business is carried on for a single day, अगर कोई बिजनेस आपका एक दिन के लिए भी चला है तो उस पर भी वही टैक्सेबल, अ, लगेगा, यानी कि उसकी इनकम भी आपकी PGBP के चैप्टर में टैक्सेबल होगी, the same shall be taxable, ठीक है। आगे आओ, ये क्या लिखे हुए हैं? एक्सपेंसेस हैं कुछ और डिडक्शंस एक्सप्रेसली अलाउड, यानी कि कुछ ऐसे खर्चे हैं, कुछ ऐसी कटौतियां जिनकी हमें डिडक्शन मिल जाती है। हम्म, पढ़ते हैं।
बात करें सेक्शंस की, तो किस सेक्शन के अंतर्गत, अंडर the what section ये जो एक्सपेंसेस हैं अलाउड हैं, तो उन्होंने बताया यहाँ पर अंडर सेक्शन 30 से लेकर 237, यानी कि 30 से लेकर 37 तक के जो सेक्शंस हैं आपके, वो आपके डिडक्शंस को ही बताते हैं, यानी कि एक्सपेंसेस को ही बताते हैं जो आप आसानी से अपनी इनकम में से माइनस कर सकते हैं, ठीक है। Under section 30 to 37 of Income Tax Act, the deductions and expenses expressly allowed as under. कौन कौन से खर्चे हैं वो? पहला खर्चा देखिए आप क्या लिखा हुआ आ रहा है, rent, repairs, taxes and insurance of of building. Section 30 कहता है इस बात को कि आपकी बिल्डिंग का जो किराया है या आपकी बिल्डिंग में जो भी रिपेयर्स एंड रेन्यूअल्स वगैरह हो रहे हैं, टैक्सेस आपको अगर देना पड़ रहा है उससे रिलेटेड, इंश्योरेंस आपकी बिल्डिंग का अगर आपने करवा रखा है, दे रखा है, तो आपको अगर वो देना पड़ रहा है, एक्सपेंसेस है, तो वो अलाउड होता है। आगे आएंगे repairs and insurance of machinery and furniture. Machinery या फर्नीचर की जो रिपेयर्स है या उसकी जो इंश्योरेंस है वो भी आपको क्या हो जाती है, अलाउड हो जाती है, यानी कि आप उसे माइनस कर सकते हैं while you will computing the income from business, ठीक है। आगे आओ, बड़ा पॉइंट है, पॉइंट नंबर 3 डेप्रिसिएशन का। सेक्शन 32 बताता है डेप्रिसिएशन के बारे में कि आपको छूट उसकी मिलेगी, बिल्कुल मिलेगी, जायज़ बात है। जो भी मशीनरी, जो भी हम प्लांट, जो भी हम बिल्डिंग अपने बिजनेस में यूज़ कर रहे हैं, तो उस पर लगने वाला डेप्रिसिएशन वो अलाउड होता है। डेप्रिसिएशन क्या होता है अकाउंट्स वाले बच्चों को पता ही होगा, जिसको नहीं पता बता देता हूँ। मान लो आप लोग कोई मशीनरी खरीद करके लेके आए हो 2015 में, सन 2015 जो है ना आपका ईयर, उसमें आप कोई मशीनरी खरीद कर लेके आए 1 लाख रुपए की। आपने 2 साल, 3 साल, 4 साल चलाई, 2019 में आप उसे बेचना चाह रहे हो, क्या बच्चों वो उसी अमाउंट में बिक जाएगी? नहीं सर, बिल्कुल नहीं बिकेगी। 1 लाख रुपए की मशीनरी के आपको मुश्किल से 50,000 या 45,000, मतलब 50-60 हज़ार रुपये तक मिल सकते हैं, बस कम ही मिलेंगे, ज़्यादा नहीं मिल सकते 4-5 साल यूज़ करने के बाद में। वो जो कमी उसमें आई है, हो सकता है मार्केट वैल्यू डाउन हो गई हो उस मशीनरी की, आपने उसे यूज़ करा है, उसमें टूट फूट हुई होगी, वियर एंड टीयर बोलते हैं हम उसे, तो ये जो कमी आई है उसका नाम होता है डेप्रिसिएशन, ठीक है। डेप्रिसिएशन इन हिंदी ह्रास बोलते हैं हम इसे, ह्रास, ठीक है, यानी कि कमी, कटौती, घटौती, ये सब चीज़ें डेप्रिसिएशन होती हैं, ठीक है। अब डेप्रिसिएशन हम अकाउंट्स में तो ऐसे लगा देते थे कि भाई 10% निकाल दो, बिल्डिंग पे लगा दिया, छुट्टी, लेकिन Income Tax ने अपनी तरफ से कुछ परसेंटेज दी हुई है, वो क्या परसेंटेज है वो भी हम देखेंगे। पहले पढ़ लेते हैं पूरी डेफिनेशन, मैंने तोड़ कर यहाँ पर लिख रखी है, एक एक वर्ड क्लियर हो जाएगा आपको। डेप्रिसिएशन सेक्शन 32 कहता है in respect of tangible and intangible asset पर लगाया जाता है जो डेप्रिसिएशन होगा, in respect of tangible and intangible assets. Depreciation shall be charged on block of assets, ये मेन पॉइंट है, ध्यान रखना, ऑन ब्लॉक ऑफ एसेट्स। किसी भी पर्टिकुलर एक एसेट पर जो है डेप्रिसिएशन नहीं लगाया जाता अलग अलग। हम एक ब्लॉक की एसेट्स अलग करेंगे, एक ब्लॉक की एसेट्स अलग करेंगे, उस ब्लॉक पर लगाया जाता है। वो क्या होती है वो मैं बताऊंगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। By using W D V method of depreciation, ये भी ध्यान रखना, दो मेथड हुआ करते थे, एक हुआ करता था हमारा S L M straight line method और एक होता है हमारा डब्ल्यू डी वी। तो एस एल एम यहाँ यूज नहीं होता है। Income Tax एक्ट कहता है भैया डब्ल्यू डी वी को लगाओ, रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड लगाओ, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, न्यूमेरिकल कर, करेंगे तो जब अच्छे से समझ में आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं, to the owner of the asset at prescribed rate. Prescribed rate का मतलब क्या है वो मैं बता देता हूँ। प्रिस्क्राइब्ड रेट ये रहे आपके, यानी कि प्रिस्क्राइब्ड का मतलब होता है एज पर रूल्स, मतलब कि Income Tax ने जैसे रूल्स बनाए हुए हैं उस एक्ट के अकॉर्डिंग आपको डेप्रिसिएशन चार्ज करना है, ठीक है। वो यहाँ पर ये चीज़ बता रहे हैं। अब इन्होंने यहाँ पर डेप्रिसिएशन की परसेंटेज दी हुई है, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट जरूर ले लेना, कॉपी में नोट करके भी रखना अपने पास में, ठीक है। इन्होंने पांच तरीके की कैटेगरीज बताई हुई हैं, ध्यान से देखो, कैटेगरीज ऑफ एसेट्स, पांच तरीके के इन्होंने ब्लॉक ऑफ एसेट्स दिए हुए हैं, उधर रेट ऑफ डेप्रिसिएशन दिए हुए हैं, सब चीज़ें क्लियर हैं बिल्कुल। बिल्डिंग अगर आपकी है तो नॉर्मल बिल्डिंग जो बिजनेस से रिलेटेड है उस पर टेन परसेंट का डेप्रिसिएशन लगेगा, और ये सारे डेप्रिसिएशन आपके पर एनम हैं, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। बिल्डिंग के बारे में क्या पॉइंट है वो हम यहाँ पढ़ेंगे, यानी कि बिल्डिंग अगर रेजिडेंशियल पर्पस पे है तो फाइव परसेंट, बिजनेस पर्पस से है तो टेन परसेंट, लेकिन अगर टेम्परेरी स्ट्रक्चर है लाइक वुडन वगैरह का है एट the rate hundred percent उस पर आपको डेप्रिसिएशन लगाना है। सर ये टेम्परेरी स्ट्रक्चर क्या होता है आ, अभी बताता हूँ आपको। रेजिडेंशियल पर्पस तो वो हो गई जो हम अपने घर के मकान के लिए, मतलब जो हमने बिल्डिंग यूज़ कर रखी हो रहन के लिए, यानी कि रेजिडेंशियल पर्पस से हमने जो यूज़ कर रखी हो उसके लिए पाँच परसेंट लगेगा। बिजनेस के लिए अगर यूज़ कर रहे हैं बिल्डिंग को टेन परसेंट डेप्रिसिएशन लगेगा। टेम्परेरी स्ट्रक्चर लाइक वुडन वगैरह का कोई बना हुआ है आइटम, वुडन वगैरह की कोई बिल्डिंग बनी हुई है, वुडन मतलब लकड़ी से रिलेटेड जो चीज़ें होती हैं उससे बनी हुई है। एग्जाम्पल के लिए एक मूवी मेरे को याद आ रही है, <clears throat> welcome movie देखी थी हमने, welcome शायद पार्ट वन है वो, बिल्कुल पार्ट वन है welcome जो फर्स्ट वाली आई थी वो, जिसमें होता ना नाना पाटेकर वगैरह ये लोग थे। तो एंड में जा करके उसमें क्या होता है, वो एक ऐसे झोपड़ी टाइप में मतलब हट में चले जाते हैं ऐसे स्पेस में, वहाँ जा करके कोई प्रोग्राम वो उनका ऑर्गेनाइज होता रहता है वहाँ पे, ठीक है। और कुछ जो मतलब प्रॉब्लम्स वहाँ पर जब क्रिएट होती हैं तो वो हट जो है वो गिरने के लिए तैयार होती है। इस टाइप की जो मतलब झोपड़ी नुमा जो चीज़ें होती हैं वहाँ पर वो बनाई जाती है और वहाँ पर उनका ठीक ठाक मतलब कॉमेडी है उस मूवी में। मेन चीज़ ध्यान करना, उनकी जो वो बिल्डिंग है अंदर से आप देखोगे तो वो बिल्कुल बेहतरीन फुल्ली फर्निश्ड होती है, लेकिन बाहर से अगर आप देखोगे तो आपको पता चलेगा कि भाई ये तो वुडन की बनाई हुई है, टिकी हुई भी वो बांस की बल्लियों पर थी, है ना। वो बांस की बल्लियाँ वो लोग काट देते हैं जो विलन वगैरह होते हैं उसमें, तो वो हट मतलब गिरने के लिए तैयार होती है, वो झोपड़ी एकदम आपकी गिरने के लिए तैयार हो जाती है। तो इस टाइप की जो बिल्डिंग होते हैं लाइक वुडन वगैरह की, उन्हें हंड्रेड परसेंट डेप्रिसिएशन लगाया जाता है उन पर। क्लियर हो गई होगी यहाँ तक की बात। फर्नीचर की बात करते हैं, पॉइंट नंबर टू, फर्नीचर्स पर जो लगाया जाता है नॉर्मली टेन परसेंट लगाया जाता है, ठीक है, नॉर्मली टेन परसेंट लगाया जाता है फर्नीचर पे, ध्यान रखेंगे। प्लांट एंड मशीनरी पे लगाया जाता है नॉर्मल फिफ्टीन परसेंट, लेकिन प्लांट एंड मशीनरी के बारे में कुछ पॉइंट्स हैं वो देख लेते हैं। प्लांट एंड मशीनरी क्या कह रही है, नॉर्मल तो लगाया जाएगा भाई फिफ्टीन परसेंट, यानी कि मोटर कार वगैरह पे जो आपके आप गाड़ी वगैरह यूज़ कर रहे हो, स्कूटर अगर हम कोई बिजनेस में यूज़ कर रहे हैं, and that will be depreciation, depreciated by the rate of fifteen percent, ठीक है। एंड कंप्यूटर्स वगैरह पे, कंप्यूटर्स हैं, लैपटॉप्स हैं, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं, तो उन पे लगेगा सिक्सटी परसेंट, ध्यान रखना। बुक्स, बुक्स भी दो प्रकार की होती हैं, प्लांट एंड मशीनरी में ही आती हैं बुक्स भी। अगर प्रोफेशनल बुक हैं तो हंड्रेड परसेंट, अदर बुक्स हैं तो सिक्सटी परसेंट। सर प्रोफेशनल बुक कौन सी होती हैं, लाइक हमारे Income Tax की ले लो आप, Income Tax की जो बुक है वो प्रोफेशनल बुक में आती है, अदर बुक में नहीं आती है। क्यों नहीं आती सर? क्योंकि प्रोफेशनल बुक होती हैं पर्टिकुलर टाइम के लिए, यानी कि एक साल के लिए बना दी गई, एक साल के बाद में उसका यूज़ तो है लेकिन हो सकता है उसमें अमेंडमेंट आए, कुछ चेंजेस आए, तो उस पर हंड्रेड परसेंट डेप्रिसिएशन लगा दिया जाता है, ठीक है। मेन तो मैं यही कह सकता हूँ, टैक्सेशन की जो बुक्स होती हैं वो प्रोफेशनल बुक्स में आती हैं, और भी ऐसी बुक्स होती हैं जिनमें चेंजेस आते रहते हैं हर साल या कुछ टाइम पीरियड के लिए ही हैं वो बुक्स, तो उन्हें प्रोफेशनल बुक्स बनेंगे हम, ठीक है। अदर बुक्स कौन सी हो गई, मैं आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड बात करूँ, cost Accounting है आपकी, कोई चेंज नहीं आता भाई, जो दस साल पहले सिलेबस था वही आज भी है, बस ये ऊपर का जो कवर वगैरह होते हैं वो लोग चेंज कर देते हैं, एक आध चैप्टर कोई इधर उधर हुआ, then बस बात ख़त्म, इससे ऊपर कोई उसमें चेंजेस नहीं होता। तो अदर बुक्स जो होती हैं वो आपकी सिक्सटी परसेंट डेप्रिसिएशन उन पर लगाया जाता है, ठीक है। एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें, पॉल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट्स जो होते हैं उन पर हंड्रेड परसेंट tax लगाया जाता है। पॉल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट होते हैं जो पॉल्यूशन को कंट्रोल करते हैं, ऐसे कुछ इक्विपमेंट आपने अगर यूज़ कर रखे हैं अपने बिजनेस में तो उन पर डेप्रिसिएशन हंड्रेड परसेंट लगेगा, ध्यान रखेंगे इस बात को भी। आगे बढ़ते हैं जरा, पॉइंट नंबर फोर में इनटेंजिबल एसेट्स हैं। इनटेंजिबल एसेट्स जो मतलब दिखती नहीं हैं एसेट्स ऐसी, उन पर ट्वेंटी फाइव परसेंट का डेप्रिसिएशन लगाते हैं हम। सर <coughs> इनटेंजिबल एसेट्स कौन सी कौन सी होती हैं? लाइक आपकी गुडविल हो गई, पेटेंट्स हो गई, कॉपीराइट्स हैं, ट्रेडमार्क हैं, ये सब चीज़ें आपकी एसेट्स मानी जाती हैं। और इनटेंजिबल एसेट्स यानी कि अमूर्त संपत्तियाँ जो होती हैं उनके बारे में बात हो रही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, इसमें इन्होंने बताया शिप्स वगैरह के बारे में। शिप्स होते हैं ना, जहाज जो पानी में चलते हैं, समझ गए होंगे, समुद्र वगैरह वाले, उन पर ट्वेंटी परसेंट का आपका डेप्रिसिएशन लगता है। लेकिन एक अलग से इन्होंने चीज़ बताई हुई है कि ट्रांसपोर्ट वगैरह अगर है तो at the rate thirty percent, car अगर है आफ्टर वन फोर नाइन्टी के बाद में तो उस पर पंद्रह परसेंट, मोटर कार हालांकि हम ऊपर ले आए थे, ठीक है।
मोटर कार पे भी पंद्रह परसेंट है, या कार वही वाला पॉइंट है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नोट दिया हुआ है एक इन्होंने, बहुत इंपॉर्टेंट नोट है ये, क्या कह रहे हैं इसके बारे में ज़रा देख लेते हैं ध्यान से। Fifty percent of normal depreciation, क्या प्रोविज़न है मैं आपको थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ। अगर आपने कोई एसेट पिछले प्रीवियस ईयर में यानी कि सिर्फ 180 दिन तक ही यूज़ करी है, सिर्फ 180 दिन तक या उससे कम यूज़ करी है, तो आपका जो डेप्रिसिएशन का रेट है वो 50% लगेगा। ध्यान रखना, 50% यानी आधा लगेगा, नॉर्मल डेप्रिसिएशन का आधा। अगर कार पर आपका लगता है 15% तो वो हो जाएगा आधा रह करके 7.5% अगर आपने कार यूज़ नहीं करी है 180 दिन से ज़्यादा, ठीक है। पढ़ लेते हैं जरा इसे। If any asset is acquired and put to use not in the excess of 180 days, ठीक है, not in the excess of 180 days during the same previous year, then assessee can get the benefit of depreciation only 50% of the normal depreciation. Normal depreciation का 50% ही उसे बेनिफिट मिल सकता है। वो ऐसा नहीं कर सकता कि उसने यूज़ तो नहीं करी है, अ, 180 दिन से ज़्यादा, लेकिन वो डेप्रिसिएशन की पूरी अमाउंट मांगे। आपसे कहे कि भाई मैं कोई कंप्यूटर खरीद के लेकर आया अभी 3 महीने पहले, मैंने सिर्फ 3 महीने उसे यूज़ करा और मैं कहने लगूँ मेरे को अब 60% डेप्रिसिएशन की, अ, एक्सपेंसेस अलाउड होना चाहिए, तो ऐसा नहीं हो सकता। 60 का आधा अलाउड होगा, यानी 30% आपका अलाउड होगा, ठीक है। यहाँ तक पॉइंट क्लियर हो गए होंगे। आगे बढ़ते हैं ज़रा, दो पॉइंट और पढ़ लेते हैं इसके, बस दो नहीं खैर हैं तो बहुत सारे, लेकिन दो पॉइंट और पढ़ते हैं। चलो पॉइंट नंबर 4 क्या कह रहा है, expenditure on scientific research. Scientific research वगैरह जो होते हैं, सेक्शन 35 कहता है उसके लिए वो अलाउड होते हैं। साइंटिफिक रिसर्च कैसे होते हैं आपको पता ही है, नए नए आए दिन रिसर्च होते रहते हैं। मतलब, आ, एक मूवी थी, मूवी से मेरे को याद आता है, मैं एग्जांपल जोड़ देता हूँ उससे, है ना, तो देख लेना ज़रा अगर मूवी आपको आता है। कौन सी मूवी सर ये तो बताओ। जॉन अब्राहम की एक मूवी आई थी, राजस्थान में शूट है शायद वो मूवी, राजस्थान के किसी रेतीले स्थान पर, उसका नाम था पोखरण। पोखरण थी वो मूवी, और शायद पोखरण मतलब वो जगह का नाम है शायद, मेरे को पक्का कंफर्म नहीं है चीज़ मतलब क्या है, लेकिन उन्होंने ना वहाँ पर जाकर के परमाणु बम जो होता है हमारा, उसका आविष्कार करने की कोशिश करी थी, मतलब उस पर रिसर्च चली थी वहाँ पर। अब उसमें कोई भी खर्चा आ रहा है, साइंटिफिकली कोई काम हो रहा है, तो साइंटिफिक रिसर्च से रिलेटेड जो भी आपके खर्चे होंगे वो अपन, अपन के जो हैं अलाउड हो जाते हैं, उनकी आपको छूट मिल जाती है। आगे आओ, सिक्योरिटीज़ ट्रांजैक्शन tax STT जो होता है आपका, सिक्योरिटीज़ से रिलेटेड कोई भी ट्रांजैक्शन हो आपकी, तो सिक्योरिटीज़ से रिलेटेड कोई ट्रांजैक्शन हो उस पर आपको tax देना पड़ रहा है, तो वो सेक्शन 36 सब सेक्शन 1 में अलाउड हो जाता है। ध्यान रखेंगे इस बात के लिए। ज़्यादा डिटेल में पढ़ना है तो for details refer study material, study material पे आप जाएँ, आपको वहाँ पॉइंट्स मिल जाएंगे, ये वाले अलाउड वाले सेक्शन में आप लोग पढ़ लेना, ठीक है।
कोई भी बुक आपके पास ज़रूर मिल जाएंगे आपको। Point number six, general expenditure पे जाएंगे आप। General expenditure section thirty seven sub section one कहता है any expenditure satisfying the following condition shall be allowed as deduction under this section. Thirty seven sub section one कहता है कि भी कोई भी खर्चा है आपका, अगर वो इन कंडीशंस को सेटिस्फाई कर दे, कौन सी कंडीशन, पांच कंडीशन ऐसी हैं, अगर वो इन्हें सेटिस्फाई कर दे तो हम उसे खर्चे को अलाउड कर देंगे, ठीक है। कहाँ तक बताएं कि कौन कौन सा खर्चा है, कैसे कैसे है, तो इन्होंने यहाँ पर कुछ कंडीशन रख दी हैं, पांच कंडीशन इन्होंने ऐसी रखी हैं कि अगर हम उन्हें सेटिस्फाइड करते हैं तो वो क्या हो जाएंगी हमारे लिए, अलाउड हो जाएगी फिर डिडक्शन। सर कब पढ़ेंगे इन्हें, हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, इतनी लंबी वीडियो नहीं करते हैं। चलो नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, आप लोग ब्रेक ले लें, तब तक नाश्ता वगैरह करें और नेक्स्ट वीडियो को हमारी ओपन कर लेना, ठीक है। चलो बच्चों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए thank you.